इस वीडियो में हम लोग आना सागर झील के बारे में जानेंगे। तो आइए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। आना सागर झील भारत में राजस्थान राज्य के अजमेर शहर में स्थित एक कृत्रिम झील है। देखिए, जो आना सागर जो झील है ये राजस्थान में अजमेर शहर में स्थित है। तो आइए हम लोग इसे एक मानचित्र में देख लेते हैं। देखिए, भारत का मानचित्र है और भारत के इस मानचित्र में ये वाला जो प्रदेश आपको दिखाई दे रहा है, इस प्रदेश का नाम है राजस्थान। और राजस्थान में यहाँ पर पड़ता है अजमेर शहर और इसी अजमेर शहर में ही आना सागर झील स्थित है। तो ये आपका आना सागर झील है। इसे पृथ्वीराज चौहान के दादा अर्णोराज या आणाजी चौहान ने बारहवीं शताब्दी के मध्य बनवाया और उन्हीं के नाम पर इस झील का नाम रखा गया है। देखिए, आना सागर जो झील है वो किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान के दादाजी थे, जिनका नाम था अर्णोराज चौहान या आणाजी चौहान भी उनको कहते थे। तो इसी आणाजी चौहान यानी आणाजी से शब्द की उत्पत्ति हुई आना सागर। तो जो पृथ्वीराज चौहान जो कि एक बहुत ही फेमस शासक गुजरे हैं भारतीय इतिहास में, तो उन्हीं के दादाजी थे आणाजी चौहान। उन्होंने ही जो है इस झील का निर्माण करवाया था। दरअसल में यह झील जो है पहाड़ियों से घिरी हुई है और चंद्रा एक नदी है, उसी नदी के पानी को रोक करके इस झील का निर्माण किया गया है। तो आना सागर जो है एक कृत्रिम झील है, क्योंकि इसे बनवाया गया है, ये प्राकृतिक झील नहीं है और यह एक मीठे पानी की झील है, खारे पानी की झील नहीं है। यह झील तेरह किलोमीटर में फैली हुई है। कहने का अर्थ है कि यह झील जो है काफ़ी बड़ी है। मुग़ल सम्राट जहांगीर ने झील के किनारे दौलत बाग उद्यान का निर्माण करवाया। देखिए, मुग़ल सम्राट जो जहांगीर था उसने झील के किनारे क्या किया? दौलत बाग जो है एक पार्क बनवाया। और जो शाहजहाँ था, शाहजहाँ ने बगीचे और झील के बीच पांच मंडप का निर्माण करवाया। देखिए, जहांगीर ने जो है दौलत बाग जो है पार्क बनवाया और उसके बाद में जब शाहजहाँ शासक बना मुग़ल सम्राट में, तो शाहजहाँ ने जो है पांच मंडप बनवाया। ये पांच जो मंडप बनवाए थे ये संगमरमर के बनवाए थे। तो ये जो पांच मंडप बने हुए हैं वो दौलत बाग जो पार्क है और झील के बीच बने हुए हैं। कहने का मतलब है कि जो पांचों मंडप बने हुए हैं ये एकदम से जो है आना सागर झील के किनारे हैं और यहाँ से जो है आप आनंद ले सकते हैं झील का। बहुत ही खूबसूरत यहाँ से देखने में लगता है और ये मंडप को बारादरी कहते हैं। इस झील के बीच में एक टापू भी है।
जहाँ जो है नाव से जो है आप उस टापू तक के पहुँच सकते हैं और उसका आनंद उठा सकते हैं।